जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूं कि आप सब लोग बेहतर होंगे। SCS ACADEMY के youtube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मध्य प्रदेश के सामान्य अध्ययन पर आधारित प्रश्नों की जो लेक्चर श्रृंखला हम लोगों ने शुरू की है, उसका आज का हमारा ये बारहवां लेक्चर है, जिसमें हम अगले 25 क्वेश्चंस को चर्चा करने वाले हैं। क्लियर? तो देखते हैं अगले 25 क्वेश्चंस कौन से हैं। और आज का आपका पहला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किस पर्यटक स्थल को सिटी ऑफ जॉय कहते हैं? ऑप्शन है पचमढ़ी को, मांडू को, भेड़ाघाट को या खजुराहो को। याद रखिए, मांडव जो है उसको आप सिटी ऑफ जॉय कहते हैं मध्य प्रदेश का। अगर हम भारत में देखें तो दोस्तों कोलकाता, कोलकाता जो है इसे भारत का सिटी ऑफ जॉय कहते हैं। दोनों ही जो शहर है दोनों में ही आपको किले और बोल सकते हैं महल बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं और इसी वजह से कहीं ना कहीं इसे सिटी ऑफ जॉय भी कहते हैं। मांडव की अगर बात करें दोस्तों तो छठवीं शताब्दी के आसपास स्थापित किया गया था। कब? छठवीं शताब्दी में इसे बनाया गया था। और इसका जो नाम आपको देखने को मिलता है वो मंडपा दुर्ग, मंडपा दुर्ग आपको इसका नाम देखने को मिलता है प्राचीन काल में। अगर इसकी ख्याति की बात करें तो परमार वंश के जो शासक हुए हैं, जब उन्होंने इस अपनी राजधानी बनाया उसके बाद इसको ख्याति प्राप्त हुई है। परमार शासकों ने देखा कि भाई एक सुरक्षित जगह है, पहाड़ी से घिरा हुआ है, तो इसकी सुरक्षा की स्थिति को देखते हुए इसे अपनी राजधानी बनाया परमार शासकों ने। और मांडव जो है ना दोस्तों वो धार जिले में आता है। कहाँ आता है? धार जिले में आता है। और विंध्याचल पहाड़ी जो है, याद रखिएगा, विंध्याचल जो पर्वत श्रृंखला है उसकी पहाड़ियों के अंतर्गत ये स्थित है। बहुत खूबसूरत जगह है, जंगल का पूरा एरिया है। पर्यटन की दृष्टि से मध्य प्रदेश में एक अव्वल दर्जे का क्षेत्र माना जाता है मांडव, जो महलों से कहीं ना कहीं सुसज्जित है। अब यहाँ देखिए कि परमार शासकों ने इसे अपनी राजधानी बनाया, लेकिन, लेकिन याद रखिएगा कि ये जो जगह है ये बाद में मुस्लिम शासकों के अधीन आ गई। लगभग हम तेरहवीं सदी की बात करें तो यहाँ मुस्लिम शासक जो रहे उनका आगमन शुरू हो गया और उन्होंने यहाँ पर अपना अधिकार करना शुरू कर दिया। यहाँ याद रखिएगा अलग-अलग मुस्लिम शासकों ने शासन किया। अगर हम यहाँ देखें तो दिलावर खान नाम का एक व्यक्ति था जिसे फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक जो था उसने यहाँ सूबेदार बनाकर भेजा था मांडव में। और जो दिलावर खान है ना दोस्तों, इसी का पुत्र आपको देखने को मिलता है कौन? हुसंग शाह। जो हुशंग शाह था वो इसी का पुत्र था। और ये जो रहा ये मांडव में मुस्लिम शासकों को एक महत्वपूर्ण शासक रहा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। इसके बाद अलग-अलग शासकों ने यहाँ पर शासन किया है और यहाँ पर कई सारी इमारतें भी बनवाई हैं। अगर हम इसकी बात करें तो हुशंग शाह का मकबरा जो है दोस्तों वो आपको यहीं देखने को मिलता है। तो आपसे एग्जाम में अगर पूछता है कि हुशंग शाह का मकबरा कहाँ है तो आप बोलेंगे मांडव में। और मांडव में किसने बनवाया था तो हुशंग शाह ने इसका निर्माण काम शुरू करवाया था। बाद में मोहम्मद खिलजी जो रहा उसके समय इसका निर्माण कार्य पूर्ण भी हुआ है। और मुस्लिम कला पर आधारित मध्यकालीन अगर हम देखें मांडव में ये पहला मकबरा बनाया था, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। क्लियर? आगे बढ़े तो यहाँ पर आपको एक और महत्वपूर्ण इमारत देखने को मिलेगी, जहाज महल। जहाज महल जो है दोस्तों बहुत खूबसूरत इमारत है। इसके दो तरफ हम देखें दो झीलें हैं, तालाब है। एक का नाम है कपूर तालाब और एक का नाम है मुंज तालाब। इनके बीच में ये पूरा महल बनाया गया है, जो एक जहाज़ के भांति प्रतीत होता है, इसलिए इसको जहाज़ महल कहते हैं। जहाज़ महल है ना दोस्तों, ये गयासुद्दीन के द्वारा बनाया गया है, जो गयासुद्दीन खिलजी रहा है यहाँ का शासक, इसके द्वारा इसको स्थापित किया गया था। और ये कहा जाता था कि इसने इसे अपनी रानियों के लिए बनवाया था, जिसकी लगभग पंद्रह से सोलह हज़ार के आसपास रानियाँ बताई गई हैं। तो ये जहाज़ महल भी आपको देखने को मिलता है यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ पर आपको हिंडोला महल देखने को मिलेगा। हिंडोला महल जो है वो अपने 77 डिग्री कोण पर झुकी दीवारों के कारण हिंडोला महल कहलाता, टेढ़ी दीवारें हैं इसकी, इसलिए इसको हिंडोला महल कहते हैं। और इसका निर्माण भी गयासुद्दीन खिलजी ने ही करवाया था, ये भी याद रखना। इसे एक सभागृह के तौर पर बनवाया था। ये बोला जाता था कि यहाँ पर सुल्तान जो था वो बैठक करता था और जो समस्याएँ होती थी जनता की वो सुनने का काम करता था। इसके अलावा हम यहाँ पर और बात करें दोस्तों तो रूपमती का महल, जो रूपमती का महल है ये भी मांडव का एक इंपॉर्टेंट महल देखने को मिलता है। ये बाज बहादुर खान जो अफगान शासक था मांडव में, उसने ये स्थापित करवाया था। रूपमती जो थी वो इसकी वाइफ थी। कहीं ना कहीं मांडव को इन्हीं के प्रेम संबंधों के कारण प्रेम की नगरी भी कहा जाता है। रूपमती जो थी ना, ये नर्मदा के दर्शन करने के बाद ही भोजन करती थी और कहीं ना कहीं एक हाइट पर ये रूपमती का महल बाज बहादुर ने बनवाया। क्यों? क्योंकि ऊपर जाकर जो रूपमती है वो नर्मदा के दर्शन कर सके और नर्मदा के दर्शन करने के बाद वो भोजन करे। तो कहीं ना कहीं इसलिए ये भी देखने को मिलता है कि रूपमती का जो महल है वो बाज बहादुर ने बनवाया था मांडव में ही, एक ऊंचाई पर स्थित महल है। इसके बारे में ये भी बोल सकते हैं कि एक प्रकार से सब तरफ़ नजर रखने का भी इंतजाम किया गया था रूपमती के महल से, क्योंकि रूपमती का महल बहुत ऊंचाई पर बनाया गया है और ऊंचाई से मांडव के चारों तरफ आप नजर रख सकते थे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट उद्देश्य दिखता है इस महल को बनाने का, जो कहाँ है, मांडव में। क्लियर? किसने बनवाया था? बाज बहादुर ने बनवाया था। यहाँ पर एक और चीज आप देखिएगा कि मांडव में प्रवेश करने के कुल बारह गेट आपको मिलते हैं। बारह गेट मिलते हैं, जिसमें से दिल्ली गेट जो है ना वो सबसे इंपॉर्टेंट गेट आपको दिखाई देता है। अगर मांडव में हम लोग देखें दोस्तों तो याद रखिएगा कि लगभग पंद्रह सौ इकसठ बासठ में, पंद्रह सौ इकसठ बासठ का वो समय था जब अकबर ने अपना मालवा अभियान किया था और उसने आदम खां को मालवा अभियान के लिए भेजा था और उसने मांडव पर अटैक किया और यहाँ बाज बहादुर के साथ आदम खां का युद्ध होता है। लेकिन युद्ध के बाद आदम खां के द्वारा रूपमती और बाकी औरतों के साथ ज्यादती की गई, जिसके बाद अकबर को जैसे पता चलता है इस घटना का तो अकबर आदम खां को मरवा देता है। तो ये भी आपको घटना देखने को मिलती है। तो अकबर का भी अभियान हुआ पंद्रह सौ इकसठ बासठ में मालवा पर, आपका मांडव पर, यह भी ध्यान रखना है। तो ये सभी के सभी आपको मांडव पर अभियान देखने को मिले और किले देखने को मिले। इसके अलावा हम दोस्तों अगर बात करें तो काकरा खो, ये जलप्रपात है, यहाँ पर एक खाई है बहुत बड़ी, ये भी आपको मांडव में दर्शन स्थल के तौर पर देखने को मिलता है।
मांडव का नाम तेरहवीं शताब्दी में जब इन मुस्लिम शासकों ने शासन प्रारंभ किया तो तेरहवीं शताब्दी में इसका नाम रखा था शादियाबाद। शादियाबाद का मतलब होता है खुशियों का शहर। तो खुशियों का शहर शादियाबाद मांडव को इन मुस्लिम शासकों ने नाम दिया था तेरहवीं शताब्दी में। ये भी ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि शादियाबाद किसे कहा जाता है, तो मांडव का ही नाम शादियाबाद है। और मांडव को दोस्तों ये भी याद रखना कि 2018 में कहीं ना कहीं पर्यटन की दृष्टि से एक बेहतर प्लेस होने का अवार्ड भी मिला हुआ है। क्लियर? तो ये सभी इंपॉर्टेंट चीजें रही मांडव से रिलेटेड, जो कि इंदौर से लगभग 95 किलोमीटर दूर है, धार जिले में आता है और इसे मध्य प्रदेश की सिटी ऑफ जॉय के नाम से आप लोग जानते हैं। क्लियर? चलिए, ये सभी के सभी महल हो, मकबरे हो, ये आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि कौन-कौन सी महल, कौन-कौन सी इमारतें मांडव में आपको मिलती है, तो इनको सभी को याद रखना। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, चंदेरी के किले का निर्माण किसने करवाया था? बहुत अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है। ऑप्शन है आपके कीर्तिपाल, अजयपाल, सूरज सेन या वीर सिंह जयदेव। सही उत्तर दोस्तों कीर्तिपाल। जो कीर्तिपाल था ना, ये एक प्रतिहार शासक था, प्रतिहार राजवंश का शासक था और लगभग 1181 के आसपास, याद रखिए 1181 ईस्वी के आसपास चंदेरी में इस किले का निर्माण कीर्तिपाल ने करवाया था। क्लियर? अच्छा, एक बात और याद रखिएगा कि कीर्तिपाल ने ये किले का निर्माण करवाया, लेकिन बाद में जाकर इस क्षेत्र पर अलग-अलग राजाओं ने अधिकार कर लिया। ये वो क्षेत्र था जहां पर 29 जनवरी को 1528 में बाबर और मेदिनी राय, मेदिनी राय राजा हुआ करता था यहाँ का, युद्ध हुआ था। इस युद्ध को आप क्या बोलते हैं? चंदेरी का युद्ध हुआ था। और इस चंदेरी के युद्ध के माध्यम से बाबर की जीत हुई और बाबर का चंदेरी पर कब्जा हो गया था। ये वो चंदेरी है दोस्तों जिसको उत्तर भारत से मालवा का प्रवेश द्वार भी कहते हैं। बाबर ने चंदेरी के किले को जीतने के लिए बहुत मशक्कत की थी। यहाँ पर एक पहाड़ी हुआ करती थी, रातों रात बाबर ने उस पहाड़ी को काटकर सेना का, तोपों को आने का रास्ता बना दिया था, जिसे आप कटी पहाड़ी के नाम से यहाँ जानते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट भी है। क्लियर? चंदेरी जो है दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र है, अशोकनगर में आता है और चंदेरी साड़ियों के लिए बहुत ज्यादा फेमस है, क्योंकि यहाँ की साड़ियों को जीआई टैग मिला हुआ है। यहाँ के नाम से साड़ियां जो है वो विश्व प्रसिद्ध है। चंदेरी में दोस्तों ये भी याद रखिएगा कि बैजू बावरा, जो बैजू बावरा है, इनकी जो समाधि है ना वो भी चंदेरी में ही है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। चंदेरी में जोगेश्वरी देवी का मंदिर है, जोगेश्वरी देवी का मेला भी लगता है यहाँ पर, ये भी ध्यान रखने वाली बात है। और जो चंदेरी का किला था ये किसने बनवाया था? तो कीर्तिपाल ने बनवाया था। चंदेरी को पहले चंद्रगिरी के नाम से भी जानते थे, ये भी ध्यान रखना है, इसे चंद्रगिरी भी कहा गया है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर तीन कहता है, मध्य भारत का सोमनाथ कहा जाने वाला शिव मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है ओरछा में, भोजपुर में, ओंकारेश्वर में या उज्जैन में। दोस्तों याद रखिएगा, प्रश्न में एक और प्रश्न छुपा हुआ है, इसका उत्तर जानने से पहले उसको समझते हैं कि इसी प्रश्न में एक और प्रश्न छुपा हुआ है। प्रश्न क्या कि पूछता है कि मध्य भारत का सोमनाथ कहा जाने वाला शिव मंदिर कहाँ स्थित है? तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि मध्य भारत का सोमनाथ किसे कहते हैं? तो मध्य भारत का सोमनाथ किसे कहते हैं दोस्तों? तो ये याद रख लीजिएगा कि शिव मंदिर जो है ये कौन सा मंदिर है? भोजपुर का मंदिर है। जो भोजपुर का शिव मंदिर है उसे मध्य भारत का सोमनाथ कहते हैं और ये शिव जी का मंदिर है। और ये कहाँ है दोस्तों? तो भोजपुर रायसेन में है और बेतवा नदी के किनारे पर है। किसने बनवाया था? तो राजा भोज ने इसको बनवाया था, ये भी याद रखना, राजा भोज ने बनवाया था। बहुत बेहतर मंदिर बनवाया गया दोस्तों, अगर आप यहाँ जाएंगे तो आपको सच में आनंद आएगा कि कितना शानदार मंदिर बनवाया, इसीलिए इसको मध्य भारत का सोमनाथ भी कहते हैं। क्लियर? अब यहाँ ये याद रखिए कि रायसेन में है, ये तो आप लोगों को क्वेश्चन क्लियर हो गया, लेकिन सोमनाथ के बारे में बात करते हैं दोस्तों। सोमनाथ जो है वो गुजरात में है और जो बारह ज्योतिर्लिंग है, तो बारह ज्योतिर्लिंग की जो परंपरा है हमारे देश में, उनमें से एक ज्योतिर्लिंग जो है वो सोमनाथ का ज्योतिर्लिंग है, जो पश्चिम भारत में गुजरात में काठियावाड़ क्षेत्र में स्थित है। सोमनाथ जो है ना दोस्तों, ये समुद्र के किनारे है पश्चिम में, और इस पर समय समय पर हम देखें तो इसको जो दुश्मन रहे, विदेशी आक्रांता रहे, उन्होंने इसको तबाह किया है। तो याद रखिएगा, समय समय पर दुश्मनों ने इसे तबाह किया है। और तबाह करने का जो शुरुआत हुई थी ना दोस्तों, वो 725 में हुई थी। 725 ईस्वी के आसपास जो सिंध प्रांत है, जो आज पाकिस्तान में है, ये सिंध प्रांत का उस समय सूबेदार हुआ करता था एक व्यक्ति जिसका नाम था जुनेद। तो इस जुनेद ने सबसे पहले इस पर आक्रमण किया 725 में इसको तबाह कर दिया था। इसके बाद हम देखें तो नेक्स्ट में आप देखते हैं यहां पर लगभग 1025 के आसपास महमूद गजनवी ने भी इस पर आक्रमण करके और इसे लूटा, और महमूद गजनवी ने उसको इस प्रकार से लूटा, इस प्रकार से तबाह किया, इतना धन प्राप्त किया इससे कि इसे महमूद गजनवी का भारत में सबसे ज्यादा, सबसे प्रसिद्ध, सबसे सफल आक्रमण कहा गया। ये भी याद रखिएगा, महमूद गजनवी ने भारत पर कुल 17 बार आक्रमण किया था, ये भी ध्यान रखना, जिसमें से एक आक्रमण 1025 में उसने सोमनाथ गुजरात पर भी किया था, जो इसका सबसे सफलतम आक्रमण माना जाता है धन प्राप्ति के उद्देश्य से। इसके बाद हम देखें दोस्तों तो सोमनाथ पर और भी आक्रमण हुए, जिसमें अगला आक्रमण आप देखते हैं अलाउद्दीन खिलजी के समय। अलाउद्दीन खिलजी जो रहा, इसने नुसरत खां की अगुवाई में गुजरात पर अभियान किया था। नुसरत, नुसरत खां आता है गुजरात पर आक्रमण करके इसको जीतता है, लगभग 1299 के आसपास की बात है। और जब इसको जीतता है तो इस क्षेत्र में फिर से वो सोमनाथ को उजाड़ देता है। क्लियर? तो यहां पर एक और बार आपको अटैक देखने को मिलता है। और इसका हम और प्रभावी अटैक देखें दोस्तों तो याद रखिएगा औरंगजेब, औरंगजेब जो रहा औरंगज़ेब ने भी सोमनाथ को उजाड़ा था लगभग 1665 में एक बार और 1706 में दो बार। 1717 में औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई थी। मृत्यु के एक साल पहले ही 1706 में औरंगज़ेब ने सोमनाथ पर आक्रमण किया था और मंदिर को तहस नहस कर दिया था। औरंगज़ेब जो था वो भारत में बहुत ज़्यादा मंदिर तोड़ने का काम करने वाला शासक माना गया। इसने भारत की संस्कृति को बहुत बड़े हद तक प्रभावित किया है और कहीं ना कहीं इस, इस आक्रांता ने हमारे सोमनाथ के मंदिर को सोलह में एक बार और 1706 में दूसरी बार उजाड़ा था। ये याद रखिए, जैसे ही मंदिर को तोड़ते थे हमारे हिंदू शासक इसका पुनर्निर्माण करते थे, वापस ये लोग तोड़ते थे। अब यहाँ देखिए कि जब इसको तोड़ा गया, फिर हम अगर आज़ादी के समय आ जाएँ दोस्तों, तो आज़ादी के समय लगभग 1951 के आसपास सरदार वल्लभ भाई पटेल जी जो रहे, उन्होंने इस मंदिर के पुनर्निर्माण का काम करवाया और फाइनली देखिए तो 1956 के आसपास तक ये बनता है और 1995 में 1995 में जब देश के राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा जी होते हैं ना, उस समय इसको राष्ट्र को समर्पित किया जाता है। तो सोमनाथ का जो मंदिर रहा दोस्तों, 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग जो माना जाता है, इस ज्योतिर्लिंग को समय समय पर मुस्लिम विदेशी आक्रांताओं के द्वारा उजाड़ा गया, लेकिन ये अपनी संस्कृति को, अपने अस्तित्व को उसके बाद से भी, इतना कुछ होने के बाद भी आज तक सहेजे हुए है। तो कहीं ना कहीं बात ही ऐसी दोस्तों, शिव को कौन खत्म कर सकता है? आप प्रयास कर लीजिए, लेकिन आप कुछ भी नहीं कर सकते, ये समझने वाली बात है। तो ये सोमनाथ आज भी हमारा मौजूद है और अब इसको सरकार ने और भव्य बना दिया, ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार कहता है कि भारत का एकमात्र स्थान जहाँ संयुक्त शिवलिंग है, ऑप्शन है महेश्वर में, ओंकारेश्वर में, उज्जैन में या भोजपुर में। दोस्तों सावन का महीना चालू हो गया है और सावन का महीना चालू होते देखिए एक संयोग ही है कि हम लोग जानबूझकर इस प्रश्नों पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, ये अपने आप ऐसा हुआ है कि इन प्रश्नों पर हम चर्चा करने लगे। तो यहाँ देखिए, भारत का एकमात्र स्थान जहाँ संयुक्त शिवलिंग मिलता है, संयुक्त शिवलिंग मतलब जहाँ शिव और पार्वती दोनों का हमको दृश्य देखने को मिलता है। कहाँ है? ओमकारेश्वर में, याद रखिएगा। ओमकारेश्वर में कहाँ? खंडवा में है, नर्मदा के किनारे पर है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। और ओम आकार की पहाड़ी है यहाँ, ये याद रखना है, ओम आकार की पहाड़ी पर ये मौजूद है। और ये ओम आकार की पहाड़ी दोस्तों याद रखिएगा, विंध्याचल जो है ना, विंध्याचल का हिस्सा है नर्मदा के किनारे पर। तो यहाँ पर आपको शिवजी मिलते हैं, शिवलिंग मौजूद है जिसको आप संयुक्त शिवलिंग कहते हैं। क्लियर? अब यहाँ एक बात और देखिए कि ये जो जगह है दोस्तों, इसको मानधाता की नगरी के नाम से भी आप जानते हैं, खंडवा मानधाता की नगरी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। नर्मदा मैया के किनारे पर यह स्थान मौजूद है। क्लियर? आगे देखें इसमें तो यहाँ पर संयुक्त शिवलिंग की बात हुई है, लेकिन हमारे देश में कितने? बारह ज्योतिर्लिंग है दोस्तों। कितने? बारह ज्योतिर्लिंग। अगर हम बारह ज्योतिर्लिंग देखें तो अभी एग्ज़ाम जो आने वाली, हो सकता है कि आपको इसमें से कुछ भी पूछा जा सके कि कौन सा ज्योतिर्लिंग किस राज्य में है, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे गए और पूछे भी जा सकते हैं।
सबसे पहले हम देखें दोस्तों तो केदारनाथ। केदारनाथ जो है दोस्तों उत्तराखंड में है। नंबर दो पे हम बात करते हैं तो आते हैं झारखंड में। झारखंड में जाएंगे तो वैद्यनाथ। झारखंड से हम दोस्तों यूपी पहुंचते हैं। यूपी में जाएंगे तो यहां पर काशी विश्वनाथ, तो काशी विश्वनाथ जो है यहां पर मौजूद हैं। यूपी से आते हैं हम दोस्तों चौथे नंबर पे एमपी में। एमपी में आएंगे तो यहां पर आपको महाकाल मिलते हैं और महाकाल के बाद आप जाते हैं तो फिर ओंकारेश्वर पहुंचते हैं आप लोग। ओंकारेश्वर से आप जब नीचे आते हैं दोस्तों, साइड में जाइए कहां, गुजरात में। गुजरात जब जाएंगे तो यहां पर आपको मिलेंगे दोस्तों नागेश्वर, और नागेश्वर के अलावा आपको यहां पर देखने को मिलते हैं कौन से, सोमनाथ, जिनकी हम लोगों ने चर्चा की है। सोमनाथ के बाद आप जाएंगे दोस्तों आठवें नंबर पर महाराष्ट्र में, तो यहां पर आपको मिलेंगे घृणेश्वर। घृणेश्वर के बाद देखेंगे तो आपको यहां पर त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर के बाद आप यहां देखते हैं दोस्तों तो एक और शिवलिंग आपको मिल जाएगा भीमा शंकर। भीमा शंकर भी कहां है, महाराष्ट्र में है। ग्यारहवें नंबर पर आप जाते तो आपको यहां पर मिल जाएगा मल्लिकार्जुन। मल्लिकार्जुन जो है वो आंध्र प्रदेश में है। और अंत में जाएंगे तो रामेश्वरम। तो ये बारह ज्योतिर्लिंग हमारे देश के, उत्तर से दक्षिण तक, पूरब से पश्चिम तक विस्तृत हैं। ये आप लोगों को ध्यान रखना। और इनकी जो स्थापना है दोस्तों वो साइंटिफिकली है, ये भी ध्यान रखिएगा। सबसे ज्यादा ज्योतिर्लिंग कहाँ है दोस्तों, तो याद रखेंगे महाराष्ट्र में है। घृणेश्वर, त्र्यंबकेश्वर और भीमाशंकर, ये तीनों के तीनों ज्योतिर्लिंग जो है वो यहां पर मौजूद हैं। तो ये हमारे देश के वो सभी स्थान हैं जहां पर भोलेनाथ विराजमान हैं और एक प्रकार से पूरे भारत को सुरक्षा कवच प्रदान करते हैं, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना। क्लियर? इन सब में हम देखें दोस्तों तो महाकालेश्वर का जो शिवलिंग है दोस्तों, इसको लेकर क्वेश्चन बहुत बार आया है। ये दक्षिणमुखी है एकमात्र और सबसे महत्वपूर्ण भी माना जाता है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के आदिवासी क्षेत्रों में किस योजना के तहत सचल औषधालय की स्थापना की गई है? ऑप्शन है जीवन ज्योति, जीवन रेखा, जीवन संगम, जीवन धारा। सही उत्तर है आपका दोस्तों जीवन ज्योति। इसमें सचल औषधालय की स्थापना की गई है। याद रखिएगा आदिवासी जो इलाके हैं ना, ये शहरी चीजों से दूर होते हैं। अब अगर इन्हें स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं उपलब्ध करवाना हो तो कैसे करवाएंगे? इन लोगों का जनरली शहरी क्षेत्रों में आना मुश्किल होता है। ये कोशिश की जाती है कि इन तक औषधियां पहुंचाई जाएं और बीमारियों से इन्हें मुक्त कराया जाए। तो इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार जीवन ज्योति जो है अभियान चला रही है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ग्वालियर का किला किसने बनवाया था? ऑप्शन है राजा सूर्यसेन ने, माधवराव जीवाजीराव सिंधिया ने, महाराजा जीवाजीराव सिंधिया ने, या फिर विजयाराजे सिंधिया ने। सही उत्तर है राजा सूर्यसेन ने। राजा सूर्यसेन यहाँ के स्थानीय सरदार थे जिन्होंने लगभग 727 एडी के आसपास इस किले का निर्माण ग्वालियर में करवाया था और ये गोपांचल पर्वत से घिरा हुआ है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। कहां? ग्वालियर में। इसे पूर्व का जिब्राल्टर भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखना है। ग्वालियर के किले में दोस्तों आपको सास बहू का मंदिर, इसके अलावा आपको यहाँ पर तेली मंदिर, यहाँ पर आपको गुजरी महल, मानसिंह महल, क्लियर, ये सभी इमारतें आपको यहाँ देखने को मिलती हैं। और ये निर्माण करवाया है मानसिंह तोमर ने, जो तोमर वंश के शासक थे और यहाँ के महत्वपूर्ण शासक भी हुए। तो मानसिंह तोमर ने इनका निर्माण करवाया। मृगनयनी जो थी वो मानसिंह तोमर की पत्नी थी, इन्हीं के लिए इन्होंने गुजरी महल बनवाया था, याद रखना है। और अगर हम दोस्तों इसके ग्वालियर की बात करें तो ग्वालियर में और भी इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको ध्यान रखना है। ग्वालियर में आपको मोहम्मद गौस का मकबरा मिलता है। मोहम्मद गौस का मकबरा जो है वो ग्वालियर में है। इसके अलावा लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई की जो समाधि है दोस्तों, वो समाधि भी आपको ग्वालियर में मिलती है। तानसेन का मकबरा, तानसेन का जो मकबरा है वो भी ग्वालियर में है। रानी लक्ष्मीबाई की सहायिका जो थी दोस्तों झलकारी बाई, झलकारी बाई जो थी इनकी समाधि भी आपको कहां देखने को मिलती है? ग्वालियर में देखने को मिलती है। ये सभी इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं। ग्वालियर के किले के कारण ये पूरा एरिया फेमस है। ग्वालियर के किले की हम बात करें दोस्तों तो ये एक समय हम देखें तो लगभग ग्यारह सौ छियानवे के आसपास जो ऐबक रहा है, कुतुबुद्दीन ऐबक, इसने इस पर अधिकार कर लिया था। तो एग्जाम में पूछा जाएगा कि ग्वालियर के किले पर ऐबक का अधिकार कब हुआ, तो ग्यारह सौ छियानवे के आसपास हुआ। ऐबक जो था वो बारह सौ छह में दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का संस्थापक भी माना गया, लेकिन इस समय मोहम्मद गौरी जो था वो यहाँ पर काबिज था, जिन्होंने पृथ्वीराज चौहान को दिल्ली से हरा दिया था और दिल्ली की गद्दी पर कब्जा कर लिया था। तो मोहम्मद गौरी के सेनापति के तौर पर काम कर रहा था ऐबक, जिसने ग्यारह सौ छियानवे में मालवा अभियान के दौरान ग्वालियर को जीता था और बारह सौ छह में इसी ने गुलाम वंश की नींव भी रखी थी। गुलाम वंश का जो दोस्तों वास्तविक संस्थापक आप बोलते हैं इल्तुतमिश को कहते हैं। इल्तुतमिश जो था ना, इसने भी ग्वालियर पर कब्जा किया लगभग बारह सौ इकतीस बत्तीस में, तो ये इल्तुतमिश के कब्जे में भी रहा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं दोस्तों खिलजी वंश के समय पे तो भी ग्वालियर पर अटैक हुआ, तुगलक वंश के समय पे देखें तो भी ग्वालियर पर अटैक हुआ। लेकिन इंपॉर्टेंट यहां पर देखने को मिलता है अकबर के समय। अकबर के समय भी ग्वालियर के किले को अपने कब्जे में किया और अकबर ने इसे कारागार के रूप में स्थापित कर दिया था। इसके बाद कभी अंग्रेजों के पास, कभी मराठों के पास, कभी अंग्रेजों के पास, कभी मराठों के पास ग्वालियर पर अधिकार चलता रहा। लेकिन एट दी एंड हम देखें तो अठारह सौ चवालीस के आसपास ये सिंधिया राजवंश के कब्जे में आ गया और उसके बाद से सिंधिया राजवंश के शासकों ने यहां पर शासन किया है। क्लियर? तो ये ग्वालियर की हम लोगों ने बात की, जिसमें जो किला है ग्वालियर का वो लगभग सात सौ सत्ताईस एडी के आसपास सरदार सूर्यसेन के द्वारा करवाया गया था। लेकिन तोमर वंश के जो मानसिंह तोमर ने यहां पर शासन किया, उन्होंने इसकी स्थिति को बदला, यहां पर कई सारे महल और बाकी चीजें स्थापित करवाई। ये आप लोगों को ध्यान रखना। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है? कहता है कि मध्य प्रदेश सरकार ने पर्यटन नीति कब घोषित की थी? ऑप्शन ए अक्टूबर दो हज़ार बारह में, सितंबर दो हज़ार बारह में, अक्टूबर दो हज़ार नौ में, अक्टूबर दो हज़ार आठ में।
सही उत्तर है आपका सितंबर 2012 में मध्य प्रदेश सरकार ने पर्यटन नीति घोषित की थी। क्यों? क्योंकि जो मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल हैं उनको व्यवस्थित किया जा सके, वहां पर पर्यटकों की संख्या को बढ़ाने के लिए और क्या-क्या किया जा सकता है उस पर विचार किया जाए और पर्यटकों की संख्या को बढ़ाएं और पर्यटन इंडस्ट्री बूस्ट हो और यहां से मध्य प्रदेश सरकार को अतिरिक्त राजस्व की प्राप्ति हो सके। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जॉर्ज कैसल भवन कहां स्थित है? ऑप्शन है शिवपुरी में, ग्वालियर में, मंदसौर में या विदिशा में। सही उत्तर है आपका दोस्तों शिवपुरी में। जॉर्ज कैसल भवन शिवपुरी में है। शिवपुरी में माधव नेशनल पार्क है। इस माधव नेशनल पार्क में ही जॉर्ज कैसल भवन है। घटना यह है कि 1911 के आसपास ये वो समय था जब भारत में दिल्ली दरबार का आयोजन हो रहा था तीसरा, और जॉर्ज पंचम जो थे उनका हम देखते हैं कि उनकी पत्नी राजकुमारी मेरी के साथ भारत आना होना होना था और कहीं ना कहीं उनके बाघ के शिकार का प्लान भी बना था। तो बाघ के शिकार का प्लान जब बनाया गया तो उन्होंने कहा कि कहां शिकार करेंगे, तो माधव नेशनल पार्क का जो रीजन था उस समय, उस क्षेत्र में आकर ये शिकार करने वाले थे। और यहां पर माधव राव फर्स्ट जो है सिंधिया महाराज जो थे वो शासक थे। तो इन्होंने क्या किया कि रातों रात यहां देखें तो एक काम चालू करवा दिया, एक भवन का, माधव नेशनल पार्क जंगल के बीच में, जहां पर आकर जॉर्ज पंचम रहने वाले थे, एक रात रुकने वाले थे। और एक रात इनके रुकने के लिए ये महाराज जी ने क्या किया, यहाँ पर एक भवन का निर्माण काम शुरू करवा दिया और निर्माण कार्य दिन रात किया गया और इनके आने के पहले ही तैयार करवा दिया गया था। तो 1911 में इसका निर्माण कार्य जो है वो करवाया गया था, ये याद रखना है जॉर्ज पंचम के रुकने के लिए। लेकिन जॉर्ज पंचम यहाँ आए भी नहीं थे। जॉर्ज पंचम यहाँ आए भी नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ आने के रास्ते में ही उनको बाघ का शिकार करने को मिल गया था, इसलिए वो यहाँ आए नहीं, यहाँ आए बिना ही चले गए थे। तो आज ये पर्यटन के रूप में फेमस जगह है। और जॉर्ज कैसल भवन जो है वो कहाँ है? शिवपुरी में है। माधवराव प्रथम जो थे उन्होंने 1911 के आसपास को निर्माण करवाया था। शिवपुरी में जो माधव नेशनल पार्क है यहाँ पर जॉर्ज पंचम के रुकने के लिए स्पेशल। तो देखिए गुलामी की भी हद होती थी, इस प्रकार से गुलामी की जाती थी कि विदेशी आक्रांताओं का आपको विरोध करना चाहिए, आपको भगाना चाहिए, लेकिन आप भगाने की जगह पर उनके लिए एक रात रुकने के लिए कई लाख रुपए खर्च करके मजदूरों को दिन रात परेशान करके जंगल के बीच में उनके शिकार करने के लिए एक भवन बनवा रहे हैं। तो आ, समझ में नहीं आता किस प्रकार की सोच रखते थे। लेकिन कहीं ना कहीं एग्जाम में क्वेश्चन अगर आता जॉर्ज कैसल भवन कहाँ है तो शिवपुरी माधव नेशनल पार्क याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, भीमबेटका की गुफाएं किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है आपके भोपाल में, रायसेन में, रायगढ़ में या विदिशा में। दोस्तों भीमबेटका की जो गुफाएं हैं ये रायसेन में है, अब्दुल्लागंज में। और भीमबेटका की गुफाओं में आपको प्राग ऐतिहासिक, याद रखिएगा, प्राग ऐतिहासिक संस्कृति के साक्ष्य मिलते हैं और नवपाषाण काल जो है उसके यहाँ पर आपको विशेष तौर पर साक्ष्य देखने को मिलते हैं। प्राग ऐतिहासिक संस्कृति का इसको समझते हैं कि ऐतिहासिक व्यवस्था को आप तीन भागों में बांटते हैं, एक प्राग ऐतिहासिक, एक आद्य ऐतिहासिक और एक आप कहते हैं ऐतिहासिक।
तो प्राग ऐतिहासिक उसको कहते हैं जिसमें ना तो आपको लिखे हुए साक्ष्य मिले हैं और ना ही आप उसको पढ़ सके, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं मिलता आपको। पूरी तरीके से आपने यहाँ पर जो हड्डी, औजार आदि मिलते हैं उसके आधार पर इतिहास की रचना की है, वो आपको प्राग ऐतिहासिक काल देखने को मिलता है। और आदि ऐतिहासिक काल उस काल को कहते हैं कि जब मनुष्य को लिखना पढ़ना आ गया था, लेकिन उसने जो भी चित्र बनाया, लिखा, उस लिपि को हम आज तक पढ़ नहीं पाए और इस समय के इतिहास को भी उस समय मिले औजार और हड्डियों के आधार पर तैयार किया गया, इसको आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। और ऐतिहासिक काल उस काल को कहते हैं जब मानव को लिखना पढ़ना आ गया, उसके लिखित साक्ष्य हम लोगों को मिले और हमने उसको पढ़कर उस समय के इतिहास की रचना की है, उसको आदि ऐतिहासिक काल कहते हैं। तो वास्तव में जो इतिहास होता है ना दोस्तों, वो ऐतिहासिक काल को माना जाता है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। लेकिन भीमबेटका की जो गुफाएं हैं, जिसको शैल चित्र, भित्ति चित्र की तीर्थ के तौर पर आप जानते हैं, जो रायसेन में है, इसमें आपको प्राग ऐतिहासिक काल की जानकारी मिलती है। यहाँ जो मनुष्य था उस मनुष्य ने यहाँ की शैल दीवारों पर चित्र उकेरे हैं खोद खोद कर, जो आज को इतने हजारों सालों के बाद भी यह प्रतीत होते हैं। कहाँ ये? भीमबेटका में है। इसकी खोज की हम बात करें दोस्तों तो याद रखिएगा 1957 1958 के आसपास श्री विष्णु वाकणकर जी थे, इन्होंने इसकी खोज की थी। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो याद रखिएगा, इसको लेकर पूछा जाता है कि इसकी खोज किसने की थी और कब की थी। तो 1957-58 के बीच में श्री विष्णुधर वाकणकर, तो आप सिर्फ इतना ही याद रख लीजिएगा कि वाकणकर जी ने इसकी खोज की थी, ये ध्यान रखना है। क्लियर? तो इस प्रकार से आप लोगों ने यह भी देख लिया कि भीमबेटका। एक और क्वेश्चन पूछता है कि भित्ति चित्र या शैल चित्र का तीर्थ किसको कहा जाता है, तो आप भीमबेटका को इसके रूप में जानते हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस कहता है भरतरी की गुफाएं मध्य प्रदेश में कहां स्थित हैं? ऑप्शन है उज्जैन में, विदिशा में, भोपाल में या धार में। दोस्तों भरथरी जो राजा थे इनका संबंध उज्जैन से था, इनकी गुफाएं भी उज्जैन में है। एक्चुअल में ऐसा हुआ कि भरथरी एक महान शासक थे और इनका न्यायप्रिय शासन बहुत ज्यादा फेमस था, जनता इनको पूछती थी। इनकी तीन बीवियां थी, जिनमें से जो तीसरी पत्नी थी उनका नाम था पिंगला। इनकी तीसरी पत्नी का नाम था पिंगला और कहीं ना कहीं इनसे बहुत प्रेम भी करते थे, परंतु पिंगला जो थी इनका अफेयर था एक कोतवाल से, और कहीं ना कहीं जैसे ही भरथरी को इसके बारे में पता चलता है तो वो बहुत क्षुब्ध हो जाते हैं और उनको एकदम से ऐसा वैराग्य की अनुभूति होने लगती है और वो वैवाहिक जीवन को छोड़ देते हैं, शासन को छोड़ देते हैं। इनके छोटे भाई का नाम था विक्रमादित्य। तो महाराजा विक्रमादित्य जो थे इनको इन्होंने पूरा राजपाट सौंप दिया और उज्जैन की गुफा में जाकर 12 वर्ष तक तपस्या की। कितने वर्ष तक? 12 वर्ष तक तपस्या की। और यही जो गुफाएं हैं वो भरथरी की गुफाएं कहलाती हैं जो उज्जैन में है, ये ध्यान रखना है। क्लियर? अच्छा, यहां एक और चीज याद रखिए कि 12 वर्ष तक तपस्या की और इन्होंने श्रृंगार शतक, वैराग्य शतक और नीति शतक, ये ग्रंथ भी लिखे हैं। तो आज आप करंट अफेयर में ऐसा अफेयर्स और इस प्रकार की चीजों को बहुत सुन रहे हैं, लेकिन ये हमारे देश में नई बात नहीं है दोस्तों। भरथरी के साथ ऐसा हो गया तो इतना सोचने वाली बात नहीं है, अपना कर्म करते रही है। इनके ग्रंथ याद कर लीजिएगा, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। उज्जैन के राजा विक्रमादित्य बहुत महान शासक हुए, इनके बड़े भाई थे भरथरी जी, जिनकी वाइफ थी पिंगला, और उनके द्वारा जो इन्होंने धोखा झेला उसके बाद इन्होंने संन्यास वैराग्य की तरफ चले गए और 12 वर्ष तक तपस्या की है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस पुरास्थल से सर्वप्रथम सती प्रथा के प्रमाण प्राप्त हुए? ऑप्शन है कायथा से, बेसनगर से, एरण से, डांगवाला से। याद रखिएगा, एरण से भारत में सबसे पहले सती प्रथा के साक्ष्य मिलते हैं। एरण कहाँ है? सागर में है, और इस अभिलेख का संबंध गुप्त काल से है। गुप्त काल के शासक थे समुद्रगुप्त, और समुद्रगुप्त से ही यह अभिलेख संबंधित है। समुद्रगुप्त के समय का यह अभिलेख जो है, इसमें 510 ईस्वी की घटना भी मौजूद है। 510 ईस्वी की घटना का वर्णन भी एरण अभिलेख में आपको मिलता है बाद में, और इसमें कहा गया है कि भानुगुप्त जो यहाँ के एक राजा थे, उनका सेनापति था गोपराज, और गोपराज की जो वाइफ थी वो सती हो गई थी, और ये भारत में सती प्रथा का पहला कोई प्रमाण मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए एरण को सती प्रथा के अभिलेख के तौर पर भी जानते हैं। दोस्तों, सती प्रथा हमारे देश की एक ऐसी कुरीति रही जिन्होंने महिलाओं के जीवन को नरक कर दिया था। और हम देखें तो ये मध्यकालीन भारतीय इतिहास में बहुत ज्यादा चलती रही। खासकर हम देखें तो जब से मध्य भारत में इसके बाद राजपूत काल शुरू होता है, उसके बाद से भारत में बहुत ज्यादा इसका प्रचलन बढ़ा। आपको इतिहास में रानी पद्मिनी जैसे कई सारे ऐसे सीन दिखते हैं जिसमें जौहर प्रथा चलती रही, किंतु सती प्रथा इससे अलग थी, जिसमें पति की मृत्यु के बाद उसकी चिता में पत्नी को भी जला दिया जाता था। इसको हम सती प्रथा कहते थे, और इसको लेकर कई सारे लोगों ने आवाज उठाई, लेकिन सबसे फेमस रहे दोस्तों राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय जो थे, इन्होंने सती प्रथा को लेकर बहुत बड़े स्तर पर आवाज उठाई, और इसका परिणाम यह रहा कि अठारह सौ उनतीस में जब विलियम बेंटिक जो था भारत का गवर्नर जनरल था, उस समय सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम पास करके सती प्रथा को गैरकानूनी कर दिया गया था, याद रखिएगा। तो अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम के माध्यम से इसको गैरकानूनी घोषित किया गया था राजा राममोहन राय के प्रयासों के चलते, ये भी ध्यान रखिएगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 12 कहता है कि गधों का मेला मध्य प्रदेश में कहां लगता है? ऑप्शन है सतना में, बालाघाट में, इंदौर में या उज्जैन में। याद रखिएगा सतना में, सतना में जो चित्रकूट है, सतना में चित्रकूट में गधों का मेला लगता है। और दोस्तों ये 300 साल से ज्यादा पुराना है, 300 साल पुराना है। और औरंगजेब जो रहा, उसने इसका प्रारंभ करवाया था, क्योंकि उस समय खच्चर और घोड़े जो होते थे उनकी जरूरत बहुत पड़ती थी, तो उनको खरीदने बेचने के लिए इसका प्रारंभ करवाया था, याद रखिएगा। तो आज यहाँ पर जिनको भी अपने गधे खच्चर बेचने होते हैं, खरीदने होते हैं, वो यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर जो गधे होते हैं ना, उनका अलग-अलग फिल्म सितारों के नाम रख रख कर बिक्री की जाती है। क्लियर? और जिस गधे को ज्यादा कीमत पर बेचा जाता है उसके नाम भी वैसा ही रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है? प्रसिद्ध पुरातत्व स्थल कायथा किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है उज्जैन में, विदिशा में, खरगोन में या शाजापुर। दोस्तों कायथा जो है ये उज्जैन के पास मिला है और इसको भी विष्णु हरि वाकणकर जी ने, याद रखिएगा, वाकणकर जी ने इसको खोजा था और इसकी खोज लगभग 1964 के आसपास हुई थी। कायथा जो है वो ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति के अवशेष बताता है, जिसमें तांबा प्लस पत्थर के आधार पर मनुष्य जीवन चलता था। क्लियर? तो उज्जैन में है कायथा, जो कि श्री विष्णु वाकणकर जी ने खोजा था, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह कहता है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असंगत है? दोनों चीजों में आपको विचार करना है कौन सा शहर जोड़ी नहीं मिलाता है। यहां देखिए, बिलोवा की गुफाएं कहां हैं? ग्वालियर में। पांडे की गुफाएं कहां हैं दोस्तों? पचमढ़ी में। कबरा की गुफाएं कहां हैं? बोला देवास में। और शंकराचार्य की गुफाएं कहां हैं? तो खंडवा में। यहां याद रखिएगा, शंकराचार्य की गुफाएं खंडवा में है, बिल्कुल सही है। पांडव की गुफाएं जो है पचमढ़ी में, आप लोगों ने देखा है कि पचमढ़ी में पांडव की गुफाएं हैं। और बिलोवा की जो गुफाएं वो ग्वालियर में, लेकिन काबरा की जो गुफाएं ना दोस्तों वो राजगढ़ में है। ये राजगढ़ में है ना कि देवास में है, तो ये आपका असंगत है। तो सही उत्तर हो गया आपका क्या? काबरा की गुफाएं जो कि राजगढ़ में है। इसको याद कर लीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, आपको पूछेगा कि बिलोवा, बिलोवा की गुफाएं किस शहर में है, ऑप्शन में ये चारों में दे देगा तो आपको ग्वालियर याद रखना। वैसे ही पांडव की गुफाएं पूछेगा तो पचमढ़ी याद रखना है, कबरा की गुफाएं पूछेगा तो राजगढ़ याद रखना है, और शंकराचार्य की गुफाएं पूछे तो खंडवा याद रखना है। इसके अलावा कुछ और गुफाएं भी हैं, जैसे कि उदयगिरी की गुफाएं। अगर उदयगिरी की गुफा पूछे तो याद रखिएगा विदिशा में है उदयगिरी की गुफाएं। मारा की गुफा पूछे तो पूर्वी मध्य प्रदेश में सिंगरौली में है मारा की गुफाएं। अगर पूछता है मृगेंद्र नाथ की गुफाएं, मृगेंद्र नाथ की गुफाएं पूछता है दोस्तों तो याद रखिएगा मृगेंद्र नाथ की जो गुफाएं हैं वो रायसेन में है। क्लियर? एग्जाम में पूछा जा सकता है मृगेंद्र नाथ की गुफाएं कहाँ हैं तो क्या बोलेंगे? रायसेन में है। इसी प्रकार से आपसे पूछा जाएगा कि बाघ की गुफाएं कहाँ हैं, तो बाघ की जो गुफाएं हैं वो धार में है। तो ये तो आपको याद रखना ही है, लेकिन इसको भी याद रख लीजिएगा कि बिलोवा की गुफाएं ग्वालियर में, पांडे गुफाएं पचमढ़ी में, कबरा गुफाएं राजगढ़ में, शंकराचार्य गुफाएं खंडवा में, उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में, मारक गुफाएं सिंगरौली में, मृगेंद्रनाथ की रायसेन में और बाकी गुफाएं धार में है। तो इन सबको याद कर लीजिएगा ताकि एग्जाम में अगर यहां से कोई भी चीज देखने को मिले तो आप उसको इजीली बता दो। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न क्या है? कहता है निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है?
इसमें फिर से आपको मिलाना है कि कौन सा संगत है। देखते हैं क्या है। तानसेन का मकबरा कहाँ है? ग्वालियर में, बिल्कुल सही है। होशंग शाह का मकबरा कहाँ है? धार में, अभी हम लोगों ने देखा मांडव। अवंती बाई की समाधि कहाँ है दोस्तों? खंडवा दिया हुआ है। और गिरधारी बाई की समाधि कहाँ है? तो मंडला दिया हुआ है। इसमें से असंगत गलत कौन सा है? अवंती बाई की समाधि। दोस्तों अवंती बाई की जो समाधि है वो भी मंडला में है। अवंती बाई की सहायिका थी गिरधारी बाई, तो इन दोनों की समाधि आपको मंडला में देखने को मिलती है, याद रखिएगा। हाँ, तानसेन का मकबरा ग्वालियर में, होशंग शाह का मकबरा धार में है और गिरधारी बाई और अवंती बाई की समाधि दोनों की मंडला में है। सी आपका सही उत्तर होगा। अगर हम और भी देखें दोस्तों तो याद रखिएगा, लक्ष्मीबाई प्लस तानसेन प्लस झलकारी बाई, और हम देख लें मोहम्मद गौस, मोहम्मद गौस इनका जो समाधि स्थल है दोस्तों या मकबरा वो कहाँ है? ग्वालियर में है। लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ है? ग्वालियर में। तानसेन का मकबरा कहाँ है? आपका बोल सकते हैं ग्वालियर में। झलकारी बाई की समाधि कहाँ है दोस्तों? ग्वालियर में। और गौस, मोहम्मद गौस का मकबरा कहाँ है? ग्वालियर में, याद रखना है। इसी प्रकार से आपसे पूछा जाएगा बैजू बावरा, बैजू बावरा की अगर आपसे समाधि पूछ लिया जाएगा तो क्या बोलेंगे? चंदेरी में है। आपसे पूछा जाएगा दोस्तों तात्या टोपे, तात्या टोपे की समाधि कहाँ है? तो आप बताते हैं शिवपुरी में है। इसी प्रकार से पूछेगा बाजीराव, बाजीराव जो रहे उनकी समाधि कहाँ है? तो आप बताते हैं खरगोन में है। क्लियर? तो ये सब चीजें आप लोगों को पता होना चाहिए कि किसके समाधि मकबरे कहाँ एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, पूरी लिस्ट को उतार लीजिएगा, एग्जाम में कुछ भी आता है तो वहां आपका उत्तर सही होगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं समाधि मकबरे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, कहता है भगोरिया उत्सव का आयोजन किस लिए होता है? ऑप्शन है जीवन साथी चुनने के लिए, पशु पशु पक्षी के क्रय हेतु, बच्चे के नामकरण हेतु, विभिन्न जनजातियों के बीच एकता संवर्धन हेतु। सही उत्तर है आपका दोस्तों जीवन साथी चुनने के लिए। भगोरिया जो है दोस्तों वो भील जनजाति जो होती है इसका प्रसिद्ध पर्व है, प्रसिद्ध नृत्य है, प्रसिद्ध त्योहार है और ये सात दिन लगातार चलने वाला एक पर्व है जिसके माध्यम से जीवन साथी को चुनने की व्यवस्था की जाती है। भील मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है जो पश्चिमी मध्य प्रदेश में ज्यादा रहती है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न में इज्तिमा नामक धार्मिक समागम कहाँ आयोजित होता है? ऑप्शन है जावरा में, भोपाल में, इंदौर में, ग्वालियर में। सही उत्तर है आपका दोस्तों भोपाल में। इज्तिमा का मतलब होता है एकत्र होना। मुस्लिम धर्म समुदाय के जो लोग हैं वो आपस में इकट्ठे होकर पूरा इस, इस पूरे समागम को करते हैं, भोपाल में करते हैं। इसके अलावा ये पाकिस्तान में भी होता है, बांग्लादेश में भी होता है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक मेले किस संभाग में लगते हैं? ऑप्शन है ग्वालियर, नर्मदापुरम, भोपाल, उज्जैन। सबसे ज्यादा मेले लगते हैं दोस्तों उज्जैन में।
और सबसे कम जो लगते हैं वो नर्मदापुरम में। नर्मदापुरम में लगभग तेरह और उज्जैन में लगभग 227 के आसपास। पूरे मध्य प्रदेश में 1400 से ज्यादा मेले लगते हैं, आपको याद रखना। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, कालिदास के किस ग्रंथ में दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम कहानी का वर्णन मिलता है? ऑप्शन है मालविकाग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम, अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूतम। अभिज्ञान शाकुंतलम में आपको दुष्यंत और शकुंतला की प्रेम कहानी मिलती है, याद रखिएगा। कालिदास जो रहे दोस्तों, कालिदास पूरी दुनिया में संस्कृत के सबसे महान कवि हैं। तो संस्कृत के सबसे महान अगर कवि माने जाते हैं तो कौन? कालिदास माने जाते हैं। और इन्हें भारत का शेक्सपियर भी कहते हैं, याद रखिएगा। कालिदास जो रहे वो चंद्रगुप्त टू, चंद्रगुप्त टू जो गुप्त काल के राजा थे, जिनको हम चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से जानते हैं, इनके दरबार में रहते थे और इन्होंने कई सारे ग्रंथ लिखे हैं जिनमें आप लोग चारों का नाम भी देख रहे हैं। इसके अलावा विक्रमोर्वशीयम जो है वो भी इनका ऋतु संहारम, विक्रमोर्वशीयम भी इंपॉर्टेंट ग्रंथ रहे हैं, ये याद रखिएगा। क्लियर? तो ये हम लोगों ने किसकी बात की? कालिदास जी की बात की, जो इस दुनिया में संस्कृत के सबसे महानतम कवि माने गए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 20 कहता है कि आदिवासी एवं हरिजन कल्याण विभाग की स्थापना कब की गई? ऑप्शन है उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में। मध्य प्रदेश में 1965 में ही आदिवासी हरिजन कल्याण विभाग की स्थापना की गई थी और गांधी जी ने समस्त दलित वर्ग के लिए, दलित वर्ग के लिए हरिजन शब्द प्रयोग करने का कहा था, जिसमें हरि का मतलब याद रखिएगा भगवान से है, ईश्वर से है, और जन का मतलब लोगों से, मतलब ईश्वर के लोग, इसका तात्पर्य निकलता है। और 1931 की गणना में पहली बार हरिजन शब्द आपको व्यवस्थित तौर पर देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका, प्रश्न नंबर इक्कीस कहता है मध्य प्रदेश में रूप सिंह स्टेडियम कहाँ है? ऑप्शन है ग्वालियर में, भोपाल में, इंदौर में, रीवा में। सही उत्तर है आपका दोस्तों ग्वालियर में। रूप सिंह स्टेडियम जो है वो ग्वालियर में है। ध्यानचंद जी रहे, जिनको हम हॉकी का जादूगर कहते हैं, और इनके छोटे भाई थे रूप सिंह जी, और रूप सिंह जी के नाम पर ही ये ग्वालियर का स्टेडियम बनाया गया है, जो खुद भी एक महान हॉकी के खिलाड़ी रहे हैं। और ये स्टेडियम 1978 के आसपास स्थापित किया गया था। ये एक क्रिकेट स्टेडियम है, याद रखिएगा। और इस स्टेडियम में 1988 में पहला मैच खेला गया था, West Indies versus India. Clear? तो ये मैच खेलने को मिला था यहाँ पर, ये याद रखना आप लोगों को। 2010 के आसपास वनडे क्रिकेट के इतिहास का जो पहला दोहरा शतक लगाया था दोस्तों, वो मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर ने बनाया था, वो भी इस स्टेडियम की बात है, ये भी ध्यान रखना। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 22 कहता है निम्नलिखित में से कहां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का निर्माण किया गया? ग्वालियर में, भोपाल में, जबलपुर में, इंदौर में। सही उत्तर है आपका भोपाल में। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो है मध्य प्रदेश में भोपाल में बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश में रणजी ट्रॉफी प्रतियोगिता कब से प्रारंभ हुई है? 1913 में, 1920 में, 1934 में, 1945 में। सही उत्तर है आपका दोस्तों 1934 में। 1934 में ये हुआ है और इसका नाम जो रखा है दोस्तों वो रणजीत सिंह, महाराजा रणजीत सिंह के नाम पर रखा है।
महाराजा रणजीत सिंह को भारत का पहला क्रिकेटर माना जाता है, ये भी याद रखिएगा। और इनके नाम पर इस ट्रॉफी को रखा गया, जो एक घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता है, जो पहली बार बात करें तो मैसूर और मद्रास के बीच में खेली गई थी, लेकिन पहली बार इसको जीतने वाला कोई था तो वो मुंबई था। मुंबई ने पहली बार इसे जीता था। इस घरेलू क्रिकेट प्रतियोगिता को 1934 में मध्य प्रदेश में शुरू किया गया था। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 24। सिंहस्थ मेला कुंभ कहां लगता है? ऑप्शन है उज्जैन में, छतरपुर में, चंदेरी में, शिवपुरी में। सही उत्तर है आपका दोस्तों उज्जैन में। शिप्रा के किनारे जो महाकालेश्वर है, यहीं पर हर 12 वर्ष में उज्जैन में कुंभ का मेला लगता है, जो हर्षवर्धन के द्वारा शुरू करवाया गया था। यह भी आप लोगों को ध्यान रखना है। पिछली बार 2016 में हुआ था, अब नेक्स्ट आप जोड़ लीजिए 2028 के आसपास दोबारा से होना है। अगर हम देखें तो भारत में नासिक में, हरिद्वार में, इलाहाबाद, प्रयागराज में संगम जो है यहां पर। इसके अलावा हम बात करें दोस्तों तो उज्जैन में, चार जगह पर कुंभ का मेला होता है। हर 12-12 वर्ष में सब जगह होता है और 6 वर्ष में अर्ध कुंभ भी होता है। आप लोगों को ध्यान रखना है। सबसे बड़ा मेला माना जाता है दुनिया का, ये सबसे ज्यादा बड़ा मेला माना जाता है और सबसे ज्यादा लोग इसमें शामिल होते हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 25, आज का अंतिम प्रश्न है, कहता है पीताम्बरा देवी की पीठ मध्य प्रदेश में किस नगर में स्थित है? ऑप्शन है भिंड में, रायसेन में, सतना में, दतिया में। दतिया में स्थित है दोस्तों पीताम्बरा देवी का मंदिर, और ये भारत के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ है, ये भी याद रखिएगा। क्लियर? तो दोस्तों आज के इस क्लास में हमने पुनः 25 क्वेश्चंस पे सफलतम डिस्कशन किया। आशा करता हूं कि आप लोग इसको देख रहे होंगे, समझ रहे होंगे। मिलता हूं अगले लेक्चर में फिर नए 25 क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।